हालो फ्रेंट्स हाई यू एंद आज की वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं कि एक्सल के अंदर अगर मुझे लेफ्ट फंक्शन को यूज करना हो तो उसे में कैसे करो हुए ठीक है देखें जैसे आपके पास यह पी यह फंक्शन लिया हुआ है और यहां पर मैं कुछ फॉर् ईक्स पिताइगे कि किस टेक्स में से आप लेफ्ट फंक्शन को अप्लाई करना चाहते हैं किस टेक्स में है तो मैंने एक कॉमा लगाया नुट्त ev पहले पहले फिर कैते हैं नंबर ओफ करेक्टर भी लेफ साइड से आप कित्दे गरेक्टर पाइंट करना है तो जैसे मैं स्टार्ट करते हूं यह आ जाएगा इंप्रूब ठीक है अब आप देखेंगे एट करेक्टर आ रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 तो 7 आ रहे हैं तो आप गएंगे माम यह एट करेक्टर कैसे हैं यह तो 7 है पर पिर आपको मैं पहले भी इपर बता चुक हुआ है कि हमने लेट को स्टार्ट करते हैं यही टेक्स्ट है और मुझे नाइन लेटर स्कॉट करना है तो आप अपको यह दिखाएगा इंप्रूब स्पेस एन क्योंकि यहां पर देखें एन को भी उसने काउंट किया और स्पेस को भी काउंट किया है तो आपके पास यह फॉंक्शन बन आपको प्लेर हो जाएगा कि किस तरह से हम लोग राइट और लेट फंक्शन को यूज कर सकते हैं ठीक है तो इस वीडियो में गाईज एक महीं नेक्स वीडियो में आपको पताती हूं मिडल फंक्शन को हम लोग कैसे यूज करेंगे तो मेरी अनादर फिडियो के लिए आप विजिट करेंगे हमारी इस वेबसाइट पे तो तैंक्यू गाईज